स्वागत है आप सभी का स्टैटिक जीके में। आज हम बात कर रहे हैं rajasthan police constable cutoff 2020 की, और आज हम बात करेंगे सभी बटालियन RAC की, क्योंकि बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो कमेंट कर रहे हैं RAC cutoff कितनी, RAC cutoff कितनी। तो आज की इस वीडियो में हम जितने भी बटालियन है RAC की हम बात करने वाले हैं, कितने नंबर पर आपके सिलेक्शन हो सकते हैं, इन सभी की हम बात आज करेंगे। तो प्लीज वीडियो को एंड तक देखिएगा, हर एक बटालियन को लेकर के चलूंगा और हर सेक्शन आपका क्लियर करता हुआ चलूंगा, ठीक है। देखिए सबसे पहला यहां पर नाम है 10वीं बटालियन बीकानेर की अगर हम बात यहां पर करते हैं तो देखो सबसे पहले तो यहां पर पद की जो संख्या थी वो है 62 पद थी 10वीं बटालियन बीकानेर में। और यहां पर हम अगर जनरल कैटेगरी की ये बात करते हैं तो जनरल में यहां पर 0 सीट थी, तो यहां पर हमें जनरल की बात करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ओबीसी की अब हम यहां पर बात कर रहे हैं, ओबीसी कैटेगरी की। ओबीसी में 26 सीटें थी 10वीं बटालियन बीकानेर में, और यहां पर जो कट ऑफ आ रहा है बन करके वो आ रहा है आपका 51 से लेकर के 53 नंबर। आपको बता दूं मैं 10वीं बटालियन बीकानेर में 62 सीटें थी, ओबीसी के लिए 51 से 53 नंबर आ रहे हैं अगर आपके, तो आपके लिए कॉल लेटर आ सकता है फिजिकल के लिए। अगर आपके इतने नंबर आ रहे हैं तो तैयारी शुरू कर दीजिए, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं हम ईडब्ल्यूएस की। बहुत से ऐसे स्टूडेंट जो ईडब्ल्यूएस के लिए भी परेशान हैं, ध्यान रखिएगा ईडब्ल्यूएस की जो सीटें हैं वो है 6 सीटें थी, और यहां पर अगर आपके 50 प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप फिजिकल की तैयारी करिए, आपके लिए कॉल आ सकता है, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं एससी कैटेगरी की बात करते हैं। जो भी हमारे भाई बहन एससी कैटेगरी के हैं, 15 सीटें टोटल थी एससी कैटेगरी की 10वीं बटालियन बीकानेर से, और यहां पर अगर आपके 46 से 49 नंबर, ठीक है, इससे ज्यादा 46 से 49 नंबर या फिर उससे ज्यादा अगर आपके आ रहे हैं तो आपका कॉल लेटर आ सकता है फिजिकल के लिए, ठीक है। एससी की हमने बात कर ली, बात करते हैं एसटी कैटेगरी की, और यहां पर एसटी के लिए 12 सीटें थी, और 12 सीटों में से अगर आपके 43 से 45 नंबर आ रहे हैं तो आपके लिए फिजिकल का कॉल आ सकता है। ध्यान रखिएगा, यहां हमने एसटी की बात कर ली है, 12 सीटें हैं, 43 से 45 नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो आप बिल्कुल आपके जो कॉल है वो आ सकते हैं, ठीक है। एक हमारा लास्ट बचता है एमबीसी, ठीक है। एमबीसी की टोटल 3 सीटें ही थी, इसीलिए जो चांसेस हैं यहां पर कट ऑफ के वो बन रहे हैं 49 से 50 नंबर। एमबीसी में अगर आपके 49 से 50 नंबर आ रहे हैं, क्योंकि आप देखो सीट कितनी कम है, 3 सीटें कुल मात्र हैं, इसीलिए कट ऑफ थोड़ी सी एमबीसी के लिए भी ज्यादा जा सकती है। 49 से 50 नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो आपका कॉल आ सकता है फिजिकल के लिए, ठीक है। ये हमने पूरी बात कर ली है 10वीं बटालियन बीकानेर की, जिसमें टोटल 62 सीटें थी, ठीक है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, पहली बटालियन जोधपुर की बात करते हैं, जिसमें 86 सीटें टोटल हैं, और यहां पर हम सिर्फ जनरल कैटेगरी की बात करने वाले हैं।
ध्यान रखिएगा। जनरल कैटेगरी की हम बात करते हैं, छियासी सीटें टोटल हैं। जनरल कैटेगरी की हम यहां पर बात कर रहे हैं आज। जनरल कैटेगरी में अगर आपके उनचास से लेकर के बावन नंबर, जी हाँ 49 से लेकर के 52 मार्क्स अगर आ रहे हैं पहली बटालियन जोधपुर से अगर आप हैं तो आपके लिए कॉल लेटर आ सकता है। यहां हमने जनरल कैटेगरी की ही सिर्फ बात की है, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं, अभी आगे सभी कैटेगरी की हम बात करेंगे। दूसरी बटालियन कोटा की हम बात करते हैं जिसमें जो पदों की संख्या है वो लगभग 109 के आसपास थी। तो कोटा की हम अगर हम बात कर लेते हैं तो यार कोटा में भी हम सिर्फ जनरल कैटेगरी की बात करेंगे और जनरल कैटेगरी में मेरा पेन काम नहीं कर रहा, जनरल कैटेगरी की हम बात करते हैं। जनरल कैटेगरी में अगर आपके 50 से लेकर के बावन नंबर, जी हाँ 50 से बावन नंबर अगर आपके आ रहे हैं दूसरी बटालियन कोटा से, तो आपके लिए फिजिकल के कॉल आ सकते हैं। हम यहाँ जनरल कैटेगरी की बात कर रहे हैं, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी चलने की कोशिश करते हैं, वीडियो बहुत ही छोटी रखनी है। नौवीं बटालियन टोंक की हम बात कर रहे हैं ना, नौवीं बटालियन टोंक की बात करते हैं तो जो, जो टोटल पदों की संख्या वो चौंसठ है और यहां पर हम सिर्फ जनरल कैटेगरी की बात करेंगे। तो अगर जो भी मेरे भाई बहन के इक्यावन से तिरपन नंबर या फिर उससे ज्यादा, इक्यावन से तिरपन नंबर अगर आ रहे हैं तो आपके लिए फिजिकल का कॉल आ सकता है। नौवीं बटालियन टोंक की हम बात यहां पर कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा। जनरल कैटेगरी की हमने यहां पर बात कर ली है, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं सातवीं बटालियन भरतपुर की। तो सातवीं बटालियन भरतपुर बहुत ही ज़्यादा जो है चर्चा में रहता है, आपको पता है, क्योंकि बहुत ही प्यारा सा डिस्ट्रिक्ट है और कंपटीशन यहाँ पर भी काफ़ी हाई होता है। जनरल कैटेगरी की हम बात करते हैं, यहाँ पर सातवीं बटालियन अगर भरतपुर से जनरल कैटेगरी में अगर बावन से लेकर के और आपके चौवन नंबर, देखिए कट ऑफ यहाँ पर पचास से ऊपर ही जा रहे हैं एकदम, क्योंकि भरतपुर बहुत ही ज़्यादा जो है हॉट एरिया मा-, माना जाता है एग्जाम पर्पज से। तो बावन से चौवन नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो आपके कॉल यहाँ पर आ सकते हैं, ध्यान रखिएगा। मैं फिजिकल की यहाँ पर बात कर रहा हूं कि आपको कितने नंबर पे फिजिकल की तैयारी शुरू करनी है, क्योंकि यार सिलेक्शन तो ऊपर वाला नहीं जानता, तो मैं कैसे जान सकता हूं कि आपके सिलेक्शन हो सकते कि नहीं हो सकते। लेकिन मैं आपको सिर्फ इतना बता रहा हूं कि जितने भी कट ऑफ मैंने बता रहा हूं आपको, अगर आपके इतने मार्क्स के आसपास आ रहे हैं तो आप फिजिकल की तैयारी करिए, अगर ऊपर वाला साथ है आपके तो आपका सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। तो यहाँ पर छठवीं बटालियन धौलपुर की हम बात कर रहे हैं, जिसमें जो है एक सौ छियासठ के आसपास सीटें हैं। तो छठवीं बटालियन जो धौलपुर है, यहाँ पर अगर हम जनरल कैटेगरी की बात करते हैं, जो भी हमारे भाई बहन ने धौलपुर से फॉर्म भरा था, पचास से लेकर के चौवन नंबर, ध्यान रखिए यहाँ पर भी कट ऑफ पचास से ऊपर जा रही है। किसी भी डिस्ट्रिक्ट में कट ऑफ पचास से कम नहीं जा रही, इस बात को तो मैं आपको क्लियर कर दूं आज ही, ठीक है। पचास से लेकर के चौवन नगर, चौवन नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो आपके लिए फिजिकल का कॉल आ सकता है, ठीक है। तो ये हमने इतनी सारी बातें कर ली हैं। अब एक सिर्फ बटालियन बचा है और वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। मैक्सिमम लोगों ने यहां से बहुत ज्यादा फॉर्म भर रखा है। अब देखो ग्यारहवीं बटालियन दिल्ली की हम यहां पर बात कर रहे हैं। यहां पर हम हर कैटेगरी की बात करेंगे और सभी का कट ऑफ यहां पर आपको सामने रखेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो हम जनरल कैटेगरी की बात करते हैं यहां पर, जिसमें जनरल की सीटें 20 सीटें थी जनरल के लिए, ठीक है। अब इनकी कट ऑफ कितनी बन रही है, जो भी मेरे भाई बहन यहां से हैं तिरपन से पचपन नंबर, ध्यान रखिएगा तिरपन से पचपन नंबर अगर आपके नंबर आ रहे हैं और आपने ग्यारहवीं बटालियन दिल्ली से हैं आप, तो आपके सिलेक्शन कॉल आप ध्यान रखिएगा। हम यहाँ RAC की बात कर रहे हैं, हम यहाँ और कुछ बात नहीं कर रहे हैं। अगर आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, वीडियो को शुरू से देखिएगा, जो लोग बीच से स्टार्ट किया है। RAC की हम बात कर रहे हैं, जनरल की यहाँ पर 20 सीटें हैं, तिरपन से पचपन नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो आपके सिलेक्शन हो सकते हैं, आपके लिए कॉल लेटर यहां पर आ सकता है, ठीक है। जनरल की हमने बात कर ली, अब हम यहां पर बात कर रहे हैं ओबीसी कैटेगरी की। ओबीसी में बहुत कम सीटें, सिर्फ तीन सीटें थीं, ध्यान रखिएगा सिर्फ तीन सीटें थीं, इसीलिए कट ऑफ यहां पर ज्यादा जा रहा है। बावन से चौवन नंबर यहां पर ओबीसी की भी कट ऑफ जा रही है। ध्यान रखिएगा, अगर आपके बावन से लेकर के चौवन नंबर आ रहे हैं और आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए यहां पर कॉल लेटर आ सकता है फिजिकल के लिए, ठीक है। ओबीसी की हमने बात कर ली, बात करते हैं ईडब्ल्यूएस की, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की जो टोटल पद हैं वो है पांच पद हैं और यहां पर अगर आपके उनचास से पचास नंबर आ रहे हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में तो आपके लिए फिजिकल कॉल यहां पर आ सकता है, चीज को भी आप ध्यान रखिएगा। आगे हम बढ़ते हैं, हमने बात कर ली जनरल कैटेगरी की, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस की बात कर ली, हम बात करते हैं एससी कैटेगरी की। जो टोटल पद हैं एससी के लिए वो है सात पद, और अगर जिसके भी 45 से सैंतालीस नंबर आ रहे हैं एससी कैटेगरी के तो वो बिल्कुल यहां पर कट ऑफ की एकदम कगार पर हैं और आप फिजिकल की प्रिपरेशन करिए, आपका कॉल आ सकता है, ठीक है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, हमने एससी कैटेगरी की बात कर ली है, अब यहां पर हम बात करते हैं एसटी कैटेगरी की। तो एसटी के लिए यहां पर जो पदों की संख्या वो है पंद्रह पद हुए थे एसटी कैटेगरी की, और यहां पर अगर आपके तिरालीस से पैंतालीस नंबर एसटी कैटेगरी के आ रहे हैं तो आप बिल्कुल अपने फिजिकल की प्रिपरेशन करिए, आपके लिए कॉल आ सकता है, ठीक है। सभी कैटेगरी की बात हो गई है, सिर्फ एक कैटेगरी बची हुई है, वो है एमबीसी। ध्यान रखिएगा सिर्फ और सिर्फ दो सीटें थी यहां पर एमबीसी के लिए, और आपके यहां पर जा रहे हैं उनचास से इक्यावन नंबर, यानी 49 टू 51 मार्क्स अगर आपके एमबीसी कैटेगरी के आ रहे हैं तो आप बिल्कुल तैयारी करिए फिजिकल के लिए, आपके लिए 100% कॉल लेटर आ सकता है, ठीक है। तो सारी कैटेगरी की हमने बात कर ली, जितनी भी बटालियन थी RAC से रिलेटेड हमने सभी बटालियन की बात कर ली है। वीडियो पसंद आई है तो यार एक बार लाइक तो जरूर कर दीजिएगा, और चैनल पे नए हैं, मेरी आवाज को आप पहली बार सुन रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन पे प्रेस जरूर करिएगा। वीडियो को एक बार शेयर करिएगा जिन्हों तक अब तक वीडियो नहीं पहुंच पाई है, ताकि उनको भी इन सभी के बारे में पता चल सके। And thank you so much for watching this video. Keep smiling, stay home, stay safe. और आपको कोई भी दिक्कत होती है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा।